तो आप सबका स्वागत है solo leveling के एक और नए एपिसोड में। और आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ solo leveling का सीजन टू का एपिसोड फाइव। और हमने पहले के एपिसोड में ये देखा था कि संग ने आईएसएल के लीडर को डिफीट कर दिया था और इसके बाद संग की टीम बाहर जाने के लिए तैयार हो रही होती है। और इसके बाद हमें डंजन के बाहर का सीन दिखाया जाता है और वहाँ मिस्टर आन कहते हैं कि सुबह की तीन बज चुकी है और इसका मतलब ये है कि डंजन के अंदर एक वीक हो चुका होगा। और मिस्टर आन बाइकोनू को कहते हैं कि सर आप रात के लिए वापस जाना चाहते हैं और इस जगह को हम संभाल लेंगे। लेकिन इस जगह में बाइकोनू कहते हैं कि तुम मुझसे ये एक्सपेक्ट कैसे कर सकते हो कि मैं घर चल जाऊं, जबकि मेरे गिल्ड के मेंबर एक डंजन के अंदर कैद हो चुके हैं और सूरज के आने तक मैं यहाँ वेट करूंगा। और ये सब बात के बीच में ही अचानक से रेड गेट ओपन होने लगता है और डंजन के अंदर से हंटर बाहर आने लगते हैं। और बाइकोनू मन ही मन ये सोचता है कि किम जुल ने डंजन को क्लियर कर दिया है और संग भी उस छोटी लड़की के साथ डंजन से बाहर आ जाता है। और मिस्टर आन मन में कहते हैं कि जैसे मैंने प्रेडिक्ट किया था। और वही लोग सोच रहे होते हैं कि किम जुल कहाँ गया और क्या इस जगह में बस चार ही लोगों ने सर्वाइव किया है। और पार्क की जिन बताती है कि हम ही सब बस सर्वाइव कर पाए। और यहाँ बाइकोनू कहते हैं कि लो रैंक हंटर ही उस जगह से बाहर निकल पाए और एक बी रैंक हंटर सर्वाइव कर पाया, लेकिन एक ए रैंक हंटर सर्वाइव नहीं कर पाया। और इस डंजन के अंदर ऐसा क्या हुआ है। और संग उस छोटी लड़की के साथ जाते हुए ये कहता है कि मैं तुम्हें घर में ड्रॉप कर दूंगा। लेकिन इस जगह में संग के कंधे में बाइकोनू हाथ रखते हैं और बाइकोनू कहते हैं कि मुझे तुमसे बात करनी है। और संग बाइकोनू का हाथ हटाते हुए कहता है कि मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ, तो तुम्हें कुछ जानना है तो तुम दूसरे गिल्ड मेंबर से पूछ सकते हो। और संग की हिम्मत देख के बाइकोनू भी थोड़ा बहुत सरप्राइज हो जाते हैं और वापस से संग के कंधे को पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि मेरा नाम बाइकोनू है और मैं व्हाइट टाइगर गिल्ड का लीडर हूँ। और बाइकोनू गुस्से में ये भी कहते हैं कि हमने नौ मेंबरों को खो दिया है और मैं गिल्ड मास्टर हूँ, इसलिए मेरे पास ये राइट है कि मैं तुमसे कुछ क्वेश्चन पूछ सकूं। और संग बाइकोनू के आंखों में देखते हुए कहता है कि मैंने तुम्हारे एटलीस्ट तीन हंटरों को बचाया है और आप गिल्ड मास्टर हो तो आपको यहाँ मुझे शुक्रिया करना चाहिए। और संग और बाइकोनू एक दूसरे के आंखों को घूर रहे होते हैं और बाइकोनू संग के ऊपर से अपना हाथ हटाते हुए कहते हैं कि शायद मैंने अपना सारा गुस्सा तुम्हारे ऊपर उतार दिया और इसलिए बाइकोनू संग से माफी मांगते हैं। और इसके बाद संग उस छोटी लड़की को लेके यहाँ से चले जाता है और बाइकोनू मिस पार्क से पूछते हैं कि किस वजह से इसका मूड इतना ज्यादा खराब है। और यहाँ पार्क की जिन बताती है कि संग का मूड डंजन के बॉस को डिफीट करने के बाद से ही खराब है और उसने आईएसएल की बॉडी के सामने तीन बार हो चुका है ऐसा कुछ चिल्लाया था। और यहाँ मिस्टर आन बाइकोनू के पास आके कहते हैं कि सर मुझे माफ कर देना, लेकिन वो एक अच्छा इंसान है, बस वो थका हुआ है इसलिए ऐसा हुआ। लेकिन बाइकोनू यहाँ कहते हैं कि परेशानी ये नहीं है और तुमने अभी तक उसे रिक्रूट क्यों नहीं किया। और बाइकोनू मनी मनी ये सोच रहे होते हैं कि इसके अंदर इतनी हिम्मत थी कि वो मेरे सामने बोल सके और ऐसे पर्सन को अपने गिल्ड में ज्वाइन करने के लिए मैं अपना हाथ और लेग दे सकता हूँ। और बाइकोनू मिस्टर आन को कहते हैं कि उसे जल्दी से रिक्रूट कर लो। और यहाँ मिस्टर आन कहते हैं कि सर मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा। और बाइकोनू जाते हुए कहते हैं कि मैं तुम्हें सारी परमिशन देता हूँ उसे ज्वाइन कराने के लिए, बस तुम्हें उसे हमारी गिल्ड में किसी भी कॉस्ट में ज्वाइन कराना है। और मिस्टर आन कहते हैं कि सर मैं ये समझ गया। और उसके बाद हमें संग दिखाया जाता है जो सॉन्ग ही इनके साथ घर जा रहा होता है और संग का मूड भी इस जगह में खराब होता है क्योंकि वो आईएसएल की शैडो को एक्सट्रैक्ट करने में तीन बार फेल हो गया था। और संग मन में ये सोचता है कि हम दोनों की स्ट्रेंथ में बहुत ज्यादा डिफरेंस है और अब मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकता।
लेकिन इस जगह में संग को आई सेल्फ के लीडर की डैगर मिल जाती है और जो ये डैगर है वो ए रैंक का होता है। और इस वेपन की एबिलिटी ये है कि ये अपनी यूजर की वेट को कम कर देता है। और संग मन में ये सोचता है कि कम से कम मुझे ये डैगर तो मिल गया। और इसके बाद संग उस लड़की को घर छोड़ देता है और घर जाने से पहले वो लड़की कहती है कि हे Jinwoo, तुमने जो भी आज मेरे लिए किया उसके लिए शुक्रिया। और संग ये सुन के थोड़ा सा हैरान होता है क्योंकि वो उसे मास्टर बोलने की जगह उसका नाम ले रही होती है। और वो लड़की ब्लश करते हुए ये भी कहती है कि हम कल मिलते हैं। और वो लड़की बोलती है कि मेरा मतलब ये है कि हम नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। और फिर ये बोल के वो चली जाती है। और संग ये देखता है कि सुबह की तीन बज के पचास मिनट हो रहे होते हैं। और संग कहता है कि शायद मुझे कल से फिर से Jinwoo के साथ रेड में जाना होगा। और इसके बाद हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है और Jinwoo फिर से संग के सामने एक चमकीला आर्मर पहन के आ जाता है। और संग कहता है कि तुम ये पहन के टैक्सी में आए हो। और संग Jinwoo को ये भी कहता है कि मैं तुम्हें रास्ते से पिक करने ही वाला था, लेकिन यहाँ Jinwoo कहता है कि सर आप हमेशा मेरी मदद करते हैं तो मैंने आज सोचा कि मैं आपकी मदद कर दूं। और इसके बाद ये लोग कार में बैठ के डंजन की तरफ जाने लगते हैं। और संग Jinwoo को कहता है कि हमें सोंग इन को पिक करना है। और ये सुन के Jinwoo बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। और Jinwoo मनी मन कहता है कि इनके पास सोंग इन का नंबर भी है और ये सोंग इन के सामने नाइस भी रहते हैं और क्या ये दोनों रिलेशनशिप में हैं। और ये लोग सोंग इन के घर के सामने पहुंच जाते हैं। और यहाँ Jinwoo संग से कहता है कि अब से क्या मैं सोंग इन को मिस करूं। और संग कहता है कि वो मेरी सिस्टर की फ्रेंड है और कुछ नहीं। और सोंग इन तैयार होके उनके पास आ जाती है और गाड़ी के अंदर बैठने के बाद सोंग इन और संग बात करने लगते हैं। और संग उससे पूछता है कि कल तुम अच्छे से सो पाई हो। और वो लड़की कहती है कि मैं ढंग से नहीं सो पाई। और संग कहता है कि तुम बहुत ज्यादा थक गई होगी इसलिए थोड़ी देर के लिए कार में ही सो जाओ। और वो लड़की संग के बारे में पूछती है और संग बताता है कि जब मैं घर पहुंचा था तो चार बज चुके थे इसलिए मैं थोड़ा सा ही सो पाया। और Jinwoo ये सब सुन के बहुत ज्यादा शौक हो जाता है। और Jinwoo मनी मन ये कहता है कि ये दोनों एक दूसरे से कल रात को मिले थे और इन दोनों की नींद भी पूरी नहीं हुई है और ये दोनों थके हुए भी है और ये लोग सुबह के चार बजे घर पहुंचे थे, लेकिन इनने ये कहा था कि बस ये इनकी सिस्टर की फ्रेंड है। और Jinwoo कहता है कि सर मिस सॉन्ग इनकी लीगल एज नहीं हुई है अभी। और संग यहाँ पूछता है कि तुम्हारा मतलब क्या है। और Jinwoo कहता है कि कुछ नहीं सर। और Jinwoo मनी मन ये सोच रहा होता है कि सर कोई नॉर्मल लड़के नहीं है। और इसके बाद Jinwoo सब कुछ भूल के डंजन की तरफ जाने लगता है। और फिर हमें यहाँ से डायरेक्ट डंजन का सीन दिखाया जाता है जहाँ संग की शैडो आर्मी monsters को मार रही होती है। और Jinwoo शैडो आर्मी देख के बहुत ज्यादा डरा हुआ होता है। और Jinwoo संग से कहता है कि सर ये लोग कौन है। और संग Jinwoo को कहता है कि तुम इसे फर्स्ट टाइम देख रहे हो ना, तो तुम इसे बस मेरी एक स्किल कह सकते हो। और Jinwoo हैरान होते हुए कहता है कि आपके पास एक ऐसा स्किल है जो शैडो को समन कर सकता है। और यहाँ संग कहता है कि ये एक लंबी कहानी है और वैसे भी ये लोग बहुत काम की चीज है और ये लोग हंटिंग के साथ साथ बाकी काम भी कर लेंगे। और Jinwoo उदास होते हुए संग से कहता है कि सर मैं क्या एक स्टोन को पिक कर लूं, लेकिन इसमें संग कहता है कि क्यों। और इसमें Jinwoo बताता है कि मैं बहुत ज्यादा सैड हूँ क्योंकि मेरी जॉब मुझसे छीन चुकी है। और संग स्माइल करते हुए मन में सोचता है कि ये थोड़ा सा वियर्ड है। और संग मन में ये भी कहता है कि ये मेरी आखिरी रेड होने वाली है Jinwoo के साथ और कल से ये सब खत्म हो जाएगा।
और इसलिए संग जीनो को हाँ बोल देता है कलेक्ट करने के लिए। और जीनो रोते हुए thank you बोलता है। और इसके एक दिन के बाद संग का डील कंप्लीट हो जाता है, जो संग ने जीनो के साथ उन्नीस रेट का किया था। और इसके बाद हमें यूएस का ए रैंक डंजन दिखाया जाता है। और इस डंजन के अंदर एक ए रैंक का हंटर था जिसका नाम जेम्स था, जो बहुत ज्यादा डरा हुआ होता है, क्योंकि जो उसके सामने इंसान है उसने उसकी स्क्वाड को पूरा खत्म कर दिया। और वो हंटर मन में ये सोचता है कि ये एक ह्यूमनाइट बीस्ट होगा। और हम जब डंजन के अंदर आए थे तो हमने एक भी मैजिक बीस्ट को नहीं देखा था। और मैं तभी यहाँ समझ गया था कि यहाँ कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और मैंने ये सोचा ही नहीं था कि इस तरह का मॉन्स्टर मेरे सामने आ जाएगा। और इस बंदे के अंदर से जो माना आ रहा है वो इसे ए रैंक डंजन से भी ज्यादा है। और ऐसी किसी चीज के बारे में मैंने कभी भी नहीं सुना था। और वो हंटर ये भी कहता है कि ये बंदा कितना पावरफुल होगा। और जो वो बंदा होता है वो उस हंटर के पास आ रहा होता है, लेकिन वो हंटर उसे चिल्ला के जाने के लिए बोल रहा होता है। और वो बंदा उस हंटर को कहता है कि चिल्लाना बंद करो, मैंने तुम्हारे दोस्तों को मारा नहीं है, बस मैंने उन्हें नॉकआउट कर दिया है। और मैं तुम्हें ये बता रहा हूँ कि मैं मैजिक बीस्ट नहीं हूँ, मैं एक इंसान हूँ। और लगता है कि तुम्हें मेरी बातें समझ नहीं आ रही है। और वो बंदा उस हंटर को समझाते हुए कहता है कि मैं एक कोरियन हूँ और मुझे घर जाना है। और इसके बाद हमें एक रेस्टोरेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ संग और जीनू खाना खा रहे होते हैं। और संग ड्रिंक करते हुए जीनू से पूछता है कि हमारी रेट खत्म हो चुकी है तो तुम अब क्या करोगे। और इसमें जीनू बताता है कि मैं गिल्ड मास्टर के लाइसेंस के लिए एक एग्जाम को दूंगा और उसके बाद मैं अपने फादर के साथ एक डील करूंगा। और जीनू ये मन में सोचता है कि सर से जो मैंने वादा किया है वो भी दाव में लगा हुआ है। और संग मन में ये सोचता है कि ये बहुत ज्यादा ग्रेट है कि मेरे पास एक तीस मिलियन की बिल्डिंग है, लेकिन ये बस मेरा बोनस है और मेरा असली गोल ये था कि मैं level-up कर लूं। और मैंने अपने गोल को पूरा कर लिया है तो मेरे पास कोई रीजन नहीं है इसके साथ रिलेशनशिप रखने का। और इस जगह में हमें संग का स्टेटस भी पता चलता है। और जो संग की लेवल होती है वो 61 हो चुकी थी। और संग के पास एक डंजन की की होती है जिसके बारे में वो सोच रहा होता है। और जीनो संग से पूछता है कि सर आपका फ्यूचर प्लान क्या है। और संग यहाँ कहता है कि तुम मुझे कुछ टाइम के लिए कांटेक्ट नहीं कर पाओगे क्योंकि मुझे कहीं जाना है। और जीनो इसके बाद ड्रिंक करके कहता है कि सर मैंने आपको बहुत ज्यादा परेशान किया है लेकिन ये अब से नहीं होगा। और संग को जीनो के लिए बुरा लगता है, इसलिए वो संग से पूछता है कि तुम मेरे बारे में ऑनेस्टली क्या सोचते हो। और जीनो कहता है कि मेरे भाई और मेरे बीच दस साल का फर्क है और मेरा भाई मुझे ज्यादा पसंद भी नहीं करता है और इसलिए हम दोनों ने साथ में टाइम भी नहीं बिताया है। लेकिन मैं आपसे अपने भाई को कंपेयर करूं तो आपने मेरी जिंदगी को बार बार बचाया है और आपने मेरी गोल को अचीव करने में भी मदद की है, तो इसलिए आप मेरे रियल भाई से भी बढ़कर हो। और ये सुन के संग बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। और संग जीनो को स्माइल करते हुए कहता है कि तुम मुझे अपने बड़े भाई जैसा समझते हो तो इसलिए मैं तुम्हें अपने छोटे भाई जैसा समझूंगा। और ये सुनने के बाद जीनू बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता है। और जीनू कहता है कि सर क्या मैं आपको गले लगा सकता हूँ। और संग कहता है कि रुको तुम ड्रंक हो। और जीनू यहाँ रो रहा होता है। और संग यहाँ ये नोटिस करता है कि टीवी के अंदर रेड डंजन के बारे में न्यूज चल रही होती है। और रिपोर्टर बाइक उन्होंने पूछते हैं कि ये सही है क्या कि हाई रैंकिंग के सारे हंटर डंजन के अंदर मर गए और जो लो रैंकिंग के हंटर थे वही जिंदा वापस आ पाए। और ये बात सुनने में आई है कि डंजन के अंदर जो लोग गए थे उन्हें मदद मिली थी और आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हो। और इसमें बाइक उन्हें बताता है कि ये बात सच है कि वहाँ एक्सीडेंट हुआ था लेकिन जिन लोगों ने सर्वाइव किया है उन्हें किसी ने रेस्क्यू नहीं किया था।
और इसके बाद हमें बाइकुनु दिखाए जाते हैं और बाइकुनु ये कहता है कि ये डैम रिपोर्टर ये जानते हैं कि स्टोरी कैसे बनानी है और इतने सारे इंटरव्यू की वजह से बाइकुनु बहुत ज्यादा थक जाता है। लेकिन इस जगह में बाइकुनु के लिए माइंड बियोंग का कॉल आता है जो अभी जापान के अंदर होता है और बाइकुनु पूछते हैं कि तुम जापान में क्या कर रहे हो और इसमें माइंड बियोन बताता है कि मेरे पास बहुत बड़ी न्यूज है। और बाइकुनु कहता है कि तुम्हारे पास बड़ी न्यूज है और माइंड बियोन बताता है कि एक वीक पहले जापान से सिगरेट लिए हंटर एसोसिएशन को कॉल किया गया था और इसलिए मैं चीजों को चेक करने के लिए जापान आया हूँ, लेकिन मैंने जो एक्सपेक्ट किया था चीजें उससे भी ज्यादा खराब है। और बाइकुनु कहता है कि किसी ने जापान से कोरिया हंटर एसोसिएशन को कॉल किया है, लेकिन ऐसा क्या रीजन है जिसकी वजह से उन्हें कॉल करना पड़ा। और इसमें मैन भी उन कहता है कि ये लोग जेजू आइलैंड में जो रेड हुई थी और उस रेड में जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था ये उन लोगों से बात करना चाहते हैं। और ये सुन के बाइकुनु के रोंगटे खड़े हो जाते हैं और बाइकुनु कहता है कि मुझे डिटेल में बताओ कि वहाँ क्या हो रहा है। और मैन भी उन कहता है कि तुम तो ये चीज जानते हो कि चार साल पहले जेजू आइलैंड में एक एस रैंकिंग का गेट खुला था और हमने जब उस जगह में रेड किया था तो हम पूरी तरह से फेल हो चुके थे और कोरियन गवर्नमेंट ने भी उस जगह को गिव अप कर दिया था, लेकिन चार साल के बाद भी उस जगह में बहुत सारे एंट हैं और उस रेड में हम दोनों ही मलते मलते बचे थे। और बाइकुनु कहता है कि हाँ वो एक नाइट वेल था जिसे मैं भूलने की कोशिश कर रहा हूँ। और बाइकुनु ये भी कहता है कि वो लोग उस आइलैंड के ऊपर अटके हुए हैं तो उन्हें छोड़ दो और वैसे भी ये हमारी परेशानी नहीं है। लेकिन मैन ब्यूंग कहता है कि सुनने में ये आया है कि वो एंट म्यूटेट हो चुके हैं और वो लोग उड़ के दूसरी कंट्री में भी जा रहे हैं और जापान के बीच के पास उन्हें एंट की बॉडी मिली है और उस एंट के पास पंख भी है और ये एंट बहुत जल्दी इवोल्व हो रहे हैं। और इसके बाद हमें संग के घर का सीन दिखाया जाता है और यहाँ जीना संग को कहती है कि आजकल तुम बहुत ज्यादा बाहर जा रहे हो और अब तुम अचानक से एक ट्रिप में भी जा रहे हो। लेकिन संग कहता है कि मैं एक वीक के लिए बाहर जा रहा हूँ। और जीना कहती है कि तुम किससे बात कर रहे हो और क्या तुम्हारी गर्लफ्रेंड बन चुकी है ब्रदर। और संग ये बोल के चले जाता है कि मैं अपने फ्रेंड के साथ जा रहा हूँ। और इसके बाद संग पिछली वाली लोकेशन में जाता है और संग यहाँ पिछली बार जब आया था तो उसकी लेवल ट्वेंटी थी, लेकिन अभी उसकी रैंकिंग पहले से ज्यादा इंक्रीज हो गई है और इसलिए संग को यहाँ थोड़ी बहुत आसानी होगी चीजों को संभालने में। और इसके बाद संग डीमन क्रिस्टल के गेट के पास आ जाता है और डीमन क्रिस्टल की चाबी का यूज करके उस गेट को खोल देता है। और संग अंदर जाके ये देखता है कि अंदर कोई भी मैजिक बीस्ट नहीं है और ये डीमन क्रिस्टल के अंदर जाने का एक रास्ता होता है। और इस जगह में संग को एक क्वेस्ट भी मिलता है जहां संग को इस क्वेस्ट को कंप्लीट करने के लिए दस हजार डीमन सोल को कलेक्ट करना पड़ेगा और इस क्वेस्ट के जो रिवॉर्ड होते हैं वो भी बहुत ज्यादा अच्छे होते हैं। और संग ने इस क्वेस्ट को पूरा कंप्लीट कर लिया तो वो शॉप के अंदर से एक कोई से भी वेपन को खरीद सकता है। और संग ये कहता है कि इस क्वेस्ट के रिवॉर्ड बहुत ज्यादा अच्छे हैं और जो शॉप के अंदर वेपन है वो टेन मिलियन तक के हैं और मैंने ये क्वेस्ट कर लिया तो मुझे उनमें से एक वेपन मिल जाएगा। लेकिन संग गेट खोलते हुए ये कहता है कि फैक्ट ये है कि इसकी रिवॉर्ड बहुत ज्यादा अच्छे हैं तो इसका क्वेस्ट भी बहुत ज्यादा मुश्किल होने वाला है। और जैसे संग गेट के आगे देखता है तो उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती है क्योंकि संग के सामने एक पूरा शहर होता है जो जल रहा होता है। और संग ये कहता है कि मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि मैं फील्ड टाइप के डंजन के अंदर आ पाऊंगा।
और क्या ये डंजन सोल का रिप्लिका है? और संग मन में कहता है कि मुझे दस हजार डीमन सोल को कलेक्ट करना है और इसका मतलब ये है कि यहाँ टेन मिलियन मैजिक बीस्ट होंगे। और संग के ऊपर अटैक करने के लिए ढेर सारे मैजिक बीस्ट आने लगते हैं। और संग बैग को नीचे रखते हुए कहता है कि मैंने लोगों को ये बोला है कि मैं एक ट्रिप में आया हूँ, लेकिन मैं इस चीज को लेके ये श्योर नहीं हूँ कि मैं एक वीक के अंदर इस क्वेस्ट को पूरा कर पाऊँ। और संग तुरंत ही एजिलिटी का यूज करके उन मॉन्स्टरों को मारने लगता है। और संग मैजिक बीस्ट के गले को काट के कहता है कि अभी के लिए इनसे लड़ना बहुत ज्यादा आसान है। और इसके बाद हमें एक रेस्टोरेंट दिखाया जाता है जहाँ जीनो अपने फादर के साथ डील करने आया था। और जीनो अपने फादर को गिल्ड का लाइसेंस दिखाता है और उसने जितने रेड किए हैं उसके भी रिकॉर्ड दिखाता है। और यहाँ जीनो अपने फादर को कहता है कि मुझे ये पता है कि आप ये जानते होंगे कि हम किसी भी स्ट्रेंजर के ऊपर इतना ट्रस्ट नहीं कर सकते और हम किसी स्ट्रेंजर को अपना गिल्ड भी नहीं सौंप सकते, तो इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरे बारे में सोचें। और जीनो के फादर कहते हैं कि बहुत हुआ। और जीनो को फादर ये भी कहता है कि मैं तुम्हें किसी से मिलाना चाहता हूँ। और उसके बाद एक पर्सन रूम के अंदर आ जाता है और जीनो को उसके फादर कहते हैं कि ये एक हंटर और इनका नाम है गो म्यूंग और ये व्हाइट टाइगर गिल्ड का मेंबर है और इसने रेड गेट इंसिडेंट को भी सर्वाइव किया है। और इसके बाद जीनो को फादर उस हंटर को कहता है कि आके यहाँ बैठ जाओ। और वो हंटर ये बताता है कि रेड गेट के अंदर एक हाई स्कूलर लड़की थी जो sungjinwoo के साथ थी। और sungjinwoo का नाम सुनने के बाद जीनो बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। और जीनो मन में ये कहता है कि sungjinwoo रेड गेट इंसिडेंट में इन्वॉल्व था। और इसके बाद वो हंटर ये बताता है कि शायद उस लड़की का नाम सॉन्ग हिन था और हम sungjinwoo की वजह से रेड गेट को सर्वाइव कर पाए। और वो हंटर ये भी कहता है कि शुरू में मैं ये देख के बहुत ज्यादा कंफ्यूज था कि दो ई रैंक के हंटर क्या कर रहे हैं इस जगह में, लेकिन इस जगह में जीनो का फादर कहता है कि इतना एक्सप्लेन करना काफी है। और जीनो मनी मन कहता है कि मुझे बाकी का सुनने की जरूरत नहीं है और मेरे से अच्छे से sungjinwoo की स्किल्स के बारे में दूसरा कोई नहीं जानता है। और जीनो ये सीरियस होते हुए मन में ये कहता है कि अब मैं इकलौता पर्सन ऐसा नहीं हूँ जिसे sungjinwoo का सिगरेट पता है और अब मेरे फादर के साथ मेरा नेगोशिएशन नहीं होने वाला। और वो हंटर ये भी बताता है कि जो व्हाइट टाइगर गिल्ड है वो sungjinwoo के सिगरेट छुपा रहे हैं। और जीनो के फादर कहते हैं कि मिस्टर गो आपने बहुत ज्यादा एक्सप्लेन कर दिया है। और जीनो के फादर जीनो से कहते हैं कि तुमने बहुत ज्यादा गलत समय सुना मुझसे डील करने के लिए। और जीनो का फादर जीनो से कहता है कि sungjinwoo की हेल्प की मदद से तुमने गिल्ड मास्टर का लाइसेंस को हासिल किया है ना। और जीनो अपने फादर की बात में अग्री करता है। और इसके बाद जीनो मनी मन ये सोच रहा होता है कि फादर ये सब होने के बाद मुझे नहीं चुनने वाले। और जीनो के फादर कहते हैं कि तुम मुझसे और कुछ बोलना चाहते हो। और जीनो इस जगह में बहुत ज्यादा हिम्मत करके ये बोलता है कि प्लीज मुझे गिल्ड को लीड करने दो। और इसमें जीनो के फादर बोलते हैं कि ठीक है। और ये सुन के जीनो बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। और जीनो का फादर ये भी कहता है कि मैं तुम्हें गिल्ड को संभालने दूंगा। और यहाँ जीनो बहुत ज्यादा कंफ्यूज होता है और वो पूछता है कि क्यों। और इस जगह में जीनो के फादर ये कहते हैं कि तुमने अभी ये कहा था कि हम किसी स्ट्रेंज के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते और ये रिस्क को लेना ही क्यों है, जबकि मैं ये जिम्मेदारी तुम्हें दे सकता हूँ। और जीनो ये कहता है कि मैंने जो किया उसके बाद भी आप मुझे ये जिम्मेदारी दे रहे हैं। लेकिन इस जगह में जीनो के फादर कहते हैं कि इसके बदले तुम्हें sungjinwoo को अपने गिल्ड में ज्वाइन कराना पड़ेगा। और जीनो अपने फादर को कहता है कि मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा। और जीनो के फादर यहाँ से जाते हुए मन में ये कहते हैं कि मैंने दो एस क्लास हंटर चाइन और मैन ब्यूंग को ऑफर दिया था, अपने गिल्ड को ज्वाइन करने के लिए, लेकिन इन दोनों ने ही ऑफर को मना कर दिया था। और जिनो के फादर ने चाइन को इसलिए ऑफर दिया था क्योंकि वो एक एक्सीलेंट हंटर थी और वाइस मास्टर थी, तो इसलिए उसे गिल्ड के मास्टर के रोल के लिए ऑफर दिया था और इससे गिल्ड भी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो जाता। और दूसरे साइड मेन बियोंग है जो एक बहुत अच्छा हंटर है, लेकिन उसकी हेल्थ अच्छी होने के बाद भी उसने रिटायर ले लिया है। और उसने रिटायर होने का इसलिए डिसाइड किया क्योंकि वो तीन बार जेजू आइलैंड के रेड में फेल हो गया था। और जिनो के फादर को जो एंट जापान में मिली है उसके बारे में भी पता होता है और इसलिए जिनो के फादर फोर्थ रेड के लिए तैयारी कर रहे होते हैं। और जिनो के फादर ये भी कहते हैं कि मैं इन दोनों एस क्लास हंटरों को ज्वाइन कराऊंगा और दूसरे साइड जिनो sungjinwoo को रिक्रूट कर लेगा। और इसके बाद हमें sungjinwoo दिखाया जाता है और sungjinwoo ने ढेर सारे डीमन बीस्ट को मार दिया होता है और यहाँ sungjinwoo ने दस हजार में से तीन सौ नौ डीमन सोल को कलेक्ट कर लिया होता है। और संग ये कहता है कि मुझे अभी बहुत आगे जाना है। और आज का एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। और आप सबको ये एपिसोड कैसा लगा कमेंट में बताओ। और आप सबको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो और चैनल में कहीं से नए आ चुके हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। और हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। और सायोनारा।